Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ में शेयर करने के लिए आई हूँ कुछ daily use sentences with Hindi meaning. First sentence जो हम देखने वाले हैं वो है माय मैरिज इज़ फिक्स्ड. मेरी शादी फिक्स हो गई है या मेरी शादी पक्की हो गई है, तय हो गई है। When will you get married? When will you get married? शादी कब करोगे? I believe in myself. मुझे अपने आप पर भरोसा है। Do whatever you want. Do whatever you want. तुम्हारा जो मन करे वो करो। हम ऐसा बोलते हैं ना कई बार, तुम्हारा जो दिल कर रहा है तुम वो करो। You have to come. तुम्हें आना पड़ेगा। अपने किसी फ्रेंड को बोलना है कि तुम्हें यहाँ आना ही पड़ेगा, मैंने कल ये फंक्शन किया है तो तुम्हें वहाँ आना ही पड़ेगा, तब आप बोल सकते हैं you have to come. You have to see. उसे देखना पड़ेगा। हील हैव टू सी. उसे देखना पड़ेगा। You have to सी. तुम्हें देखना पड़ेगा। दोनों ही तरीके से आप इसे यूज़ कर सकते हैं, राइट। नेक्स्ट है हमारा sentence I would like to understand. मैं समझना चाहूँगा। I would like to understand. जैसे कोई कोई बात कह रहा है तो वो कहता है कि तुम नहीं समझ पाओगे, हम बोलते हैं ना I would like to understand, तुम बताओ मैं समझना चाहूँगा। उस वे में आई लाइक टू सी, मैं देखना चाहूँगा या चाहूँगी, डिपेंड करता है। आप अगर गर्ल हैं तो आप अपने हिसाब से बोलेंगे, बॉयज़ है तो उसके हिसाब से बोलेंगे। I want to know, मैं जानना चाहता या चाहती हूँ। कई बार हम पूछे कितने पैसे हुए, तो हाउ मच मनी, कितने पैसे हुए। नेक्स्ट कई बार हम बोलते हैं just don't give up, just don't give up, हिम्मत मत हारो, लगे रहो। जैसे भी एग्जाम्स चल रहे तो बच्चों को बोलते हैं ना just don't give up. It's too late, बहुत देर हो गई या बहुत देर हो चुकी है, आप ऐसे बोल सकते हैं इट्स टू लेट, अब बहुत देर हो गई। नेक्स्ट जो हमारा सेंटेंस है वो है what kind of family are you looking for. What kind of family are you looking for, यानी कि आप कैसा रिश्ता देख रहे हो, किस टाइप का परिवार आप देख रहे हो। हम बोलते हैं ना कि किसी लड़की के लिए कोई रिश्ता देख रहे हैं, तो what kind of family are you looking for, आप कैसा रिश्ता देख रहे हो। इसके बाद में नेक्स्ट सेंटेंस हम देख सकते हैं I have good news for you. I have good news for you, मेरे पास एक गुड न्यूज़ है, एक अच्छी खबर है मेरे पास आपके लिए। आई डोंट हैव टाइम, मेरे पास समय नहीं है। बहुत ही सिंपल सिंपल और ईजी ईजी सेंटेंस है ये, आप इसका स्पोकन english के अंदर आप इन्हें यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद जो हमारा सेंटेंस आता है वो है don't go out in the sun. Don't go out in the sun, धूप में बाहर मत जाओ, धूप में बाहर मत जाओ। डोंट लाई टू मी, मुझसे झूठ मत बोलो। डोंट लाई टू मी, मुझसे झूठ मत बोलो। नेक्स्ट जो सेंटेंस है हमारा लास्ट सेंटेंस आज का वो है I am out since morning. I am out since morning, मैं सुबह से बाहर हूँ। आउट मीन्स होता है बाहर, सिंस मॉर्निंग यानी कि सुबह से मैं बाहर हूँ। आई होप ये जो सेंटेंसेस आपको पसंद आए होंगे, आप इनको अपनी स्पोकन english के अंदर यूज़ कर सकते हैं। Thanks for watching.